Hello, motherfucker.
So guys, अभी आप लोगों ने देखा कि ये reels कितने ज़्यादा वायरल हो रहे हैं। यहाँ पे मैं आपको ये reels के व्यूज़ जो दिखा देता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अभी तक इस पे कितने ज़्यादा reels बन चुके हैं। अगर आप लोग भी ट्राई करते हो इस reels को तो आप लोग भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लाइक्स एंड व्यू पा सकते हैं। इस तरीके के reels आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो इस reels का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाके आप लोग कोई भी इसमें से reels डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे जैसे देख सकते हो ये reels अगर है तो अगर इसको डाउनलोड करना है तो इस पर क्लिक करना होता है और यहाँ से इस पर क्लिक करके कॉपी लिंक करके आपको क्रोम में जाके reels डाउनलोड लिखना है। उसके बाद आपको वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अब इसको डाउनलोड करने के बाद आपको आ जाना है vn application के अंदर। तो मैंने vn application का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप लोग जाके vn application को इंस्टॉल कर सकते हो। उसको इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन कर देना है। अब ओपन करने के बाद आपको कुछ न्यू इंटरफेस देखने को मिलता है, तो यहाँ से हम लोग इसको स्किप कर देंगे। अब स्किप करने के बाद आपको यहाँ पे साइड में एक प्लस का आइकन दिखता है, आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपने जो भी वीडियो डाउनलोड करके रखा हुआ है उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको इस नीचे एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे यहाँ पे कुछ टाइम ये प्रोसेसिंग लेगा, उसके बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, तो आपको यहाँ पे ऊपर एक ओरिजिनल का ऑप्शन दिखता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारा ऑप्शन दिख जाता है। तो आपको यहाँ पे नाइन टू सिक्सटीन का रेशियो जिस पे टिकटॉक का सिंबल दिख रहा है, आपको ये वाला सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे टैप करना है। अब टैप करने के बाद आपको वीडियो के एंड में जाना है। अब एंड में यहाँ पे एक एक्स्ट्रा लॉन्ग पार्ट होता है, तो हम लोग इस पर क्लिक करके इसको डिलीट कर देते हैं। ये हमारा एक्स्ट्रा पार्ट था इसीलिए हमने इसको डिलीट कर दिया। अब आपको करना क्या है, तो अब आपको आ जाना है वीडियो के बीच में, ठीक है। तो आपको यहाँ से देखना है कहाँ से इसका फ़ोटो स्टार्ट हो रहा है। इस बंदे का फ़ोटो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो हम लोग यहाँ से इसको कट कर देंगे। तो हम लोग देख लेते हैं पहले ही कहाँ से इस बंदे का फ़ोटो स्टार्ट हो रहा है। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ यहाँ से इस बंदे का फ़ोटो जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो हम लोग यहाँ पे वीडियो को लाकर रोक दिए हैं और नीचे स्प्लिट वाले ऑप्शन पे आकर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद ये वीडियो हमारा दो पार्ट में कट चुका है। अब इस पार्ट को हम लोग यहाँ से डिलीट कर देंगे। सो डिलीट ये पार्ट हमारा हो चुका है। अब आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा नीचे, तो आपको इसको थोड़ा स्लाइड करना है। जैसा आप लोग स्लाइड करोगे तो आपको यहाँ पे एक वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सो आपको इस पर क्लिक कर लेना है और इसका वॉल्यूम यहाँ पे आपको जीरो परसेंट करके यहाँ पे टिक कर देना है। ये हमारा वीडियो का काम हो चुका है। अब हम लोग इसमें म्यूजिक ऐड कर लेंगे। तो म्यूजिक ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो म्यूजिक वाले ऑप्शन पे हमने क्लिक किया, फिर से म्यूजिक पे क्लिक करना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो पे क्लिक कर देना है। अब आपने जो वीडियो डाउनलोड किया उस पर आपको सेलेक्ट करके और यहाँ से आपको ओके का ऑप्शन मिलेगा, आपको ओके कर देना है। सो उसके बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये म्यूजिक हमारा यहाँ पे आ चुका है। अब हम लोग यहाँ पे चूज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस म्यूजिक को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आप लोग देख सकते हो कि हमारा म्यूजिक भी यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। अब हमको इसमें 16 फ़ोटो ऐड करना है, यानी 16 फ़ोटो ऐड करना है। 16 फ़ोटो ऐड करने के लिए आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे वीडियो एंड फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे वीडियो का सेक्शन दिखता है, उसके साइड में आपको यहाँ पे एक फ़ोटो का भी सेक्शन दिख रहा होगा। सो आपको इस फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा फ़ोटो है, तो यहाँ से हम लोग 16 फ़ोटो ऐड करने वाले हैं। तो आप लोग को मैं दिखा देता हूँ कि मैं 16 फ़ोटो यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। सो अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमने 16 फ़ोटो ऐड कर लिया। उसके बाद अब आपको नीचे इस एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो हमने इस एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। अब हमारा सारा फ़ोटो यहाँ पे ऐड हो चुका है। इसके बाद अब आपको यहाँ से अपने फिंगर, दोनों फिंगर की सहायता से यहाँ पे आपको इसको जितना भी जूम हो पाए आपको जूम कर लेना है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि हमने कितना कितना जूम इसको सबको कर लिया है। तो कुछ इसी तरीके से आपको भी यहाँ पे फिंगर रख के इसको जितना ज़्यादा जूम हो पाए, जहाँ पे इसका एंड होए वहाँ तक आपको जूम करते जाना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे मेरा जूम हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद हम लोग चलते हैं अपने फर्स्ट फ़ोटो पे। तो आप लोग देख सकते हो कि ये मेरा फर्स्ट फ़ोटो है। तो हम लोग यहाँ पे आ गए। उसके बाद आपको इस फर्स्ट फ़ोटो पे क्लिक करना है और यहाँ से इस फर्स्ट फ़ोटो को यहाँ पे स्लाइड करके यहाँ पर आ जाना है। अब आने के बाद आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आपको इस फ़ोटो को ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन पे ला के रोकना है। ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। सो आप लोग को कुछ इस तरीके से ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड पे ला के इस फ़ोटो को रोक देना है। उसके बाद सेकंड फ़ोटो को भी आपको इसी तरीके से ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड पे ला के रोक कर छोड़ देना है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड ये भी हो गया। उसके बाद हम लोग इस फोटो को भी ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड पे ला के रोक देते हैं। तो यहाँ पे इस फोटो को भी हम लोग ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड पे आप लोग देख सकते हो फिंगर की सहायता से हम लोग इसको ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड कर लेते हैं। इसी तरीके से हमको सारे फ़ोटो को ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड कर लेना है। सो अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि हमने सारे फ़ोटो को ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन सेकेंड पे ला ला कर क्लोज कर दिया है। उसके बाद अब मेरा यहाँ पे वीडियो जो है वो एडिटिंग हो चुका है। इसके बाद आपको करना क्या है, तो आपको ऊपर सेव एंड एक्सपर्ट का ऑप्शन दिख जाता है, तो आपको इस एक्सपर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस एक्सपर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो ये वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएंगी। अगर आपको video अच्छा लगा होगा तो video को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर इंस्टाग्राम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में आकर मैसेज करें या फिर मेरे इंस्टाग्राम पे आके मुझे मैसेज कर सकते हैं।